लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें लेटेश्ट करें प्रेस करें जो अल्केश पट्रा जिए में दो अब Swan झाल झाल स ald lernen घुट क करे लात दूजे यहां आल अरे लुट लिया लुट लिया कोडियों दिल कि नाइटी बंबाई की मक्सी अरा लुट गया आगरे का प्रेडी कोट मदरास की बोड़ी पफलें कॉटन टेरिकोट पफलें कॉटन टेरिकोट मैक्सी इतना चमाल इतना सस्ता नहीं मिलेगा बोली बेंजी क्या प्राइज इस मैक्सी की सिर्फ एसी रुपेर कम नी करोगे अरे लो ना आपको जाने धुड़ी देंगे सतर में अच्छा माल सस्ता जा रहा है पॉपेर्टेट माल है दिखाऊ हाँ हाँ बताओ लाया तो मैं श्रीदेवी की हेर ड्रेसर के लिए था मैडम शूटिंग पर गई है तो मैंने सुचा किसी बेहतरीन सी फिगर वाली खुप्सुरस सी ग्रहत को डूंगा क्या जम रही है ओरिजनल होंकोंग की है शादी हो गई जी हाँ तो फिर क्या रात को साब देखकर बहुत फुश होंगे बिलकुल लाइट है एक सो पैंटीस कोडियों के भाव अरे में साब सत्तर ये और एक सो पैंटीस दोसो पांच दोसो पांच अरे चलिए आपको दोसो में दिया क्या है वे इंपूरिट भी देशी मोडाल को देना पर पॉपलें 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 कॉटन मैक्सी गई अब गई यार पेपन वही मैक्सी उसे मुझसे लिनी तुस्से लिए तेरा मुणाफा तो ज्याता होता मुझसे अ तो लिए ना मुणाफा कैसे वह क्या है कि नाइटी मुद्दल में भीची, और में सें 50 रट कमा है, वो के सर? इमपोर्टिट बोल कि और कैसे? चे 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 गाकों से झूट बोलकर मुनाफ़ा कमाना चारे सोबीसी होता है भेपिन अबे तु भी शिकारपुरिया यार, अबे धंदे पे सब कुछ चलता, अबे बोलना क्या, तु भी सीख ले, क्या, ताइवान, कोरिया, हौंग कॉंग, सिंगापूर, दुबई चल भे, हफ्ता निकाल, हाँ, साथ, लीजिए, अबे बेपन, हफ्ता लाँ पे दर, ये जम्बू दादा का इलाका है, भूत्ती के, अब उनको हफ्ता दिये बगएर, इस फुटपाद पे कोई दंदा नहीं करता है, क्या बोला बे, तिरे दिन भर गए है क्या, अरे, क्या बात है जम्बू दादा, कुछ नहीं हवल्दार, ये भूतनी का बहुत अकड रहा है, तुम आगे बढ़ो मा भी इसकी अकड निकालता हूं, इस वक्त नहीं, पबलिक देख रही है, तुम मेरे साथ आओ, आओ, तु जा अभी, ठंदे पर, ठंदे पर, ठंदे पर चले, अब चलना यार, अब चलना यार, ओ, मैडम, हम फुक पास वाले कोई कीड़े मकोड़े नहीं है, जेकर अपने गाड़ी का तरवाजा खोले करो, सौरी, जी नहीं, आप सौरी क्यों कहती है, जी गल्ती हमारी है, जो टक क्या है, क्या है कि आपका सुन्दर रूप देखाना तो नजरे में धक से जम गई, तब तो दो मिनिट यहीं रुकी रही है, यह सुन्दर रूप फेर आएगा आपके सामने, क्या बात करें, अरे अंदर रखो, अंदर रखो साब, इंपोर्टेड है बोला ना तुमको समझाए के, बाह कार से उतरते, कोई मुझसे रूमें चाडने लगा, बाह гदि मेरी बेटी को छेडने की हिम्मत की है, शिर जि, बैभेन, तुमक्त करते रहेants भूल बाहर साथ, बाहर चलो, बाहर जाने कि कौई जरूरत नहीं है, चेडने वाला अंदर ही है, बंदर है पापा अपापा अपने बिल्कुल बंदर जैसी है समझे ना तुम जी लटक रहा है देखो बंदरों की छेड़शा से डरा नहीं करते समझे अब जाओ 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 धंदे का टाइम हो रहा है पापा मुझे 200 रुपय दीजे अपनी सहलीयों को पिक्चर दिखानी है अरे तो दो रुपय में बंदर का तमाशा दिखाऊ 200 रुपय क्यों वेस्ट कर रही हो ओहो पापा मैंने पनी सहलीयों से प्रामिस किया था मैंने सारा कैश बैंक में डाल दिया है ले लीजे जी जा किया मत ले लीजे रख लीजे सेट जी कही है थाइंक यू बेपन मिदर आओ वो मेरी कोई तीजोरी नहीं है उसके सामने रुपया निकालने की क्या ज़र हो थी गलती होगी सेट जी मेरे हिसामें लेख लीजे अगली त्वार को एडवांस है ये कितने है जी वो नौसो ग्यारसो दोसो मारे है अचा ठीक है मैताजी इनको सामान दे देना जी मिरवानी मिरवानी जरा करन का ख्याल लगना सेट जी जाना तुमारा क्या है दोसो साथ बस दोसो साथ जैसी जैसी बिक्री होगी हिसाब चुकाता रहूँगा लो हर भार हिरनी जैसी भागी आती हो ये भी कोई धंग है पिया मिलन को आने का तो फिर कैसे आया करूँ माशुकों वाली चालसी लहराती बलगाती तब तो पहुंचने में आदा घंटा और लगेगा तुम्हें और इंतजार करना पड़ेगा मैं तो तुम्हारा इंतजार यूग यूग तक कर सकता हूँ इसमें वे एक मज़ा है मुझसे तो सबर नहीं किया जाता इसलिए दोड़ी चली आती हूँ तुम कैसे कर लेते हो इंतजार क्लबन करते हो मुझसे जब तुम दूर रहते हो न तो इतना प्यार करता हूँ तुमसे और जब मैं पास रहती हूँ तो कितना इतना इसी तरह प्यार किये जाओ करन बगवान करे हम कभी जुदा ना हो पफलेंड कॉटन मेक से आप अगर आज आप नहीं आती है तो मैं यह शहर छोड़ करी चला जाता क्यों जब आपकी हाथ से बूनी नहीं होती ना तो मेरा तो दिन ही ठीट नहीं जाता सच मालू मेरा तो दंदा ही चौपट होने बारा था हुकम तो करो क्या तू बॉटी तनमंद से सेवा कुण आपका साइज 34 आपको कैसे मालू देखकरी ताल लिए इस बार तो मैं आपको इंपोर्टरी पहनाऊंगा क्या है कि मालिवका जी के लिए छेल आया था उसमें से एक आपको दूँगा कौन सा रंग मेरे हैल से लाल अच्छा रहेगा कितना प्राइज है कैसी बात कर रहे हैं आप से प्राइज लोगा लागत है 105 बस पैंटी भी हैं इंपोर्टेट हैं अरे वो नई हिरोईन आई है नो उसकी हेल ड्रेशन ने मंगाई थी मैडम नहीं होगी शूटिंग पर अभी तक आहीं नहीं मापकी जी आप तो जानती हूँ आपके हांसे बोनी हो तो मेरा दिन अच्छा निकलता है यह तो रात बातें करना चाहता हूं अगर आप नहीं आए तो मैं समंदर में कूट कर जानते दूगा मुझे तहरना नहीं आता सच कितने के दिया पांच रुपए की है पांच रुपए अच्छा हाई मार डाला क्या महक है जुल्फों में तुम कभी अपने गद्राय बदन की महक भी लेने दुरानी कब से मरता हूं तुम पे जिक्षा कब तक बच्चती रहोगी रानी मंदिर गया था सोच आपके लिए परसाथ लेता चलो यह यह कहिए न क्यों बुलाया है बताने की ज़रूद है क्या मत बताईए मैं जाती हूं आप तो खाम खाम बुरा मान नहीं बैठ तो जाए बबर माप कीजिए आपको रोकने के लिए मैंने छूलिया बुरा तो नहीं माना चोटे चोटे कंकल अंदर बुरा तो नहीं माना यह महका आपके बालों से आ रही है ना बुरा तो नहीं माना कुछ तो बोलो ना कब तक मुझे यूही देखते रहोगे जी चाहता है तुम्हे समेट लो अपने अंदर मन में बसा लूं तुम्हे समझ में याता कैसे इस मन की तसल्ली करों जैसे जी चाहे तसल्ली कर लो छोड़ो मुझे तुम हाथ से गुजरने लगे क्यों रोकती है अपने आपको मिटा दो सारी हाते यह सब ठीक नहीं है विपिन मदू और पास आओ और कितने पास इतने पास कि हम एक हो जाएं तुम तुम न रहो मैं मैं न रहूं हम समा जाएं एक तुछे में क्या हुआ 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 अहां मुली नहीं विपिन रीज करें क्या हुआ नह जाने शोली में क्या छुप गया इस दिन के ने हमें दूबने से बचा लिया मधु दूबने से? आहा मलू, पागल पर हम दोनों पे सवार था, ब्यार से पहले अगर कुछ हो जाता, तो मैं अपनी ही नजरों में कर जाता तुमने शादी से पहले लूट लेया मुझे अरे क्या गी सिपडी बाते करें, जवान हो, जवानी के मजे लूटो वो ही नी थी उस बेपिन के साथ, हाँ जम्बु दादा, साला उसकी चोली में हट डाल रहा था अरे बिद्नी की वलादे शादी करन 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 करी लेलो कि अगले मेने का अड़ाज भी ले लो तुने मोहिनी की चोली में हाथ डालने की हिम्मत कैसे की मोहिनी माफ कर दिए उस्ताग मुझसे भूलो गई मुझे नहीं वालू था मुझे नहीं वालू था कि वह आपकी बहन है अब तो जाले और कर दो कर दो झाललब त दो खकान ध पुझन से कमाई सें पुझन से मेरा पां कि वह ऑ तो गो हाई कि वह उसांग, घर्मा प्पारा, है कमाई तोषजड़ा झान कि वह तो-षफ़ा रह हाल leo कर दोओके या सड़ाग वा प्रुव प्रमन तुमन वा चे जा थाओ This और नह सब करन đầu थ thou बंद कर रहे यह ले जा इस बेटर सो बंद कर दो साले को वैसे यहर तु है कमाल का आदमी है मेरी जिहान बचाने के लिए अपनी जान खत्रे में डाल ले भूल जाए यह सब नहीं रहे तुझे नहीं भूल सकता अपने माभाप को तो भूला दिया मगर तुझे नहीं भूलूगा कैसा आदमी है रहे तु तु अपने माभाप को भूल गया वो थे ही इस काबिल जब से हो समादा उन्हें सिर्फ जगड़ते देखा अरोसाला हंगामा एक दिन मेरी माँ गुस्से में आ गई असारी में आग लगा कर चल मरी थोड़े दिन के बाद ही मेरा बाप मेरे लिए सौते लिमा ले आया सौते लिमा मुझ पर जुल्म ढाने लगी अगर मेरे बाप ने कभी इस बत्ध्यान नहीं दिया उस साले पक्के मतलब ही थे बिबिन कमस कम उपनी मा को तो गाले मत दो अगर उसको मेरी परवा होती तो सारी में आग लगाने से पहले अपने छोटे से बच्चे के बारे में तो सूचती उस आग में मासूम जिन्दगी चुलस कर राक हो गई इसलिए आज मैंने अपनी जिन्दगी का उसूर बना लिया है कि सिर्फ अपने लिए ची हो और किसी साले की परवाह बन करो मेरी जिन्दगी में कही आते हैं जाते हैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता बड़े कठोर हो चुके हो इतना कठोर भी नहीं आज तुमेरी जिन्दगी में जिस तरह आया है कभी जाने नहीं दूगा और नहीं जाता दिन तक उस कलक फर्ष पर सुने दूगा आज से हम धंदा मिलकर करेंगे नहीं करन नहीं अब और माल उठाने के लिए कोई दूसरी दुकान देखो मैं तुम्हें उदार नहीं दे सकता अरे क्या नहीं पकड़ो तो यह ठीक है देखो सेट क्या है कि मैं और करन अब मिलकर धंदा करेंगे भागी दारी में तू जाना यार माल उठा देखो विपिन यह घूंगा बसंद तुम्हारा कहीं दिवाला ने निकाल दे अरे क्यों चिंदा करते हो सेट इसको ऐसे दंदेगुर सिखाऊंगा कि आपका द्वाला नेकाल लेगा पापा पापा दो सो रुपे निकालिए मैंने अपनी सेहलियों से प्रामेस किया उन्हें आइस्क्रीम खिलाऊंगी तु फिर आगई दो सो रुपे मांगे वो भी आईस्क्रीम के लिए बिलकुल नहीं मिलेंगे क्या क्या कर रहा है सेट जी मैं आपके पाउं पढ़ता हूँ मेरी कमाई मेंसे इनको दो सो रुपे दे जी तुमारी कमाई मेंसे जी क्या है कि आज इनकी वज़े से मेरा चार्सो रुपे का फाइदा हुआ किसकी वज़े से जी रात को ये मेरी सपने में आई थी आए ये लो दो सो रुपे आईस्क्रीम खाओ थैंक्यू अच्छा ये मेरी बेटी के सपने तुमे कब से आने लगे पहली बार क्या है कि आज से पहले तो देवी देवता मेरे सपनों में आया करते थी कल लात देवी का रूपधर के पहली बार आई है समझ में नहीं आया ये कैसे हो गया मैं बराबर समझ रहा हूँ जाओ जाकर अपना सामान उठाओ नहीं वो तो क्या रूठा रहा है सिर जी अर लूट लिया लूट लिया शरबादार लूट लिया तेंकि मड़ा प्लेण कॉटन मेक्षे प्लेण कॉटन मेक्षे अरे मोटी डार्लिंग दूपहर को धंदे के वकट कहा चली आए रानी प्यार के मज़े लूटेंगे शाम को थंदे के बाद विपिन क्या हुआ तुम से कुछ बात करनी है तुम कुछ उत्री उत्री से लग रहे है क्या बात है अरे मेरी मोटी डार्लिंग अरे मैं बहुत खुश हुआ तुम चिद्दा मत करो मरते मरते दम तक मत माना साथ दूँगा आभी तुम घर चली जाओ शाम को चार बजे महीं मिलेंगे तुम घर चली जाओ दुपहर बहुत है जाओ मोहनी रो मत मेरी चान देखो रोने से तबियत खराब होती है मैंने बुलाना सब ठीक हो जाएगा मेरा दिल नहीं मान था विपिर तुम मुझसे ब्या क्यों नहीं कर लेते ब्या करूंगा जरूर करूंगा मगर अभी नहीं अभी तु चार बाई-चार के खोली में रहता हूं मेरा आर्मान है मैं अपनी जान के साथ शादी करके एक बंगले में जाओं बंगला ना सही फ्लेट तो हो चाहे वन बैडरूमी क्यों ना हो मैं अपनी जान के ये इंसल्ट नहीं कर सकता कि शादी के बाद मैं उसे एक खोली में लेकर चाओं इसलिए तो डॉक्टर के पास लेकर आया हूं डॉक्टर मर्द है क्या ओरत है तुम पर मैं किसी पराई मर्द की नजर पढ़ने दूगा कभी नहीं आजा अब अंदर चलिए आ गये तुम अरे कहा थे अब तक श्रीमा नाजिक अरे यार उसी जमलें फसा हुआ था पहले मौनी को डॉक्टर क्या लेकर गया फिर भर पहुचा आप लॉटा तो आखिर अपने होने वाली उलाद का कतल करा है जजबात ही मत बनो कतल उसका होता है जो पैदा हो चुका हो और जब तक बीच पौधाना बने काटने का लजाम नहीं दिया जा सकता एक बात बताओ विपिन जब तुम्हारा शादी का इरादा नहीं होता तो तुम लड़कियों की जिंदगी से क्यों खेलते हो जिंदगी के साथ खेलना वेलना सब घिसे पिटे डायलोग है दोस्त जवानी खेलती है जवानी से और उस खेल के मज़े दोनों लेते हैं कभी ये भी सोचा है लड़की प्रेम के लिए भी खुद को तुमारे हवाले का सकती है अरे मर्द को भासने के लिए उस वक्त हर लड़की यही कहती है तुमारी मधुने भी यही कहा होगा नहीं बड़ा भी मी जवान रहेगा, मगर तुम जवानी में ही बोड़े हो जाओगे विपिन अवानी में नची कि विपिन कि एखड़ागे विपिन इता भाओगे विपिन आज जिस देले कभी किसी ने किया नजेशा प्या आज एसा हमारा प्यार प्यार हमारा प्यार प्यारी प्यारी हमसे किसी ने सिखेगा तरसा आज एसा हमारा प्यार प्यार हमारा प्यार आज एसा हमारा प्यार प्यार हमारा प्यार कि अजड़ एक जड़ी जड़न सुर्ज में आ जब न उजाला फुलों में तीना खुश्बूर इन सांसों में तब से है तू तब से है ये त्यार शुरू कले दुनिया होंके नहों पर होंगे जुदा ना हम कम होगा ना प्यार हो ऐसा हमारा प्यार के लिए्यार ताहिए जाल कुल प्यार वर्फ सांसों में विया है थे मुजबू कि घन आद कि विया है ते इसी न दया है बढ्या है उजोगा परना पर चुर सेजरिक्ति पिना पे रंग पहार, जीवन में कोई रंग नहीं आए बहारे जाए बहारे बदली मौदा, बदली नाए प्यार, ऐसा हमारा प्यार ऐसा हमारा प्यार, प्यार हमारा प्यार आए बहारे झाऴना जाए इनी मौझा जो बाहरे प्यार कुर में करी प्यार, बज eleg三-मयार दुदूं करा पडला प्यार उने इनी मौझार क्या है यहां में तुझ में है मेरे दौनों जहां तेरे लिए ही जेना यहां है तेरे लिए यह जाएगी जाए प्यार की दुश्मन दुनिया क्या है दिसमत से भी हम लिएक जाएगी जला केा हाएगी कुो १श्च छills कर दिसमत में गठै जिसमत से भी हmental से एका, थय.... हुण्छ! हवालात चूत आया हूँ तुझे नर्ख में पहुचाने के लिए मगर उससे पहले तेरी ये माशूक मेरी बाहों में नंगी तरफाएगी और तू उस्वर का नजारा करेगा कुम धने कुस्ते चौनाएगी करांएगी करांएगी करिंग! कर दो! कर दो! कर दो! कर दो! कि कि एधे अचर इस जत जुश की एफ आ थां सão पिल्विंग और पहन MARTIN उखकां वे क्षिश बम्रärt क्युआ अ हैं स्थारिश । वब अ何ault है बढ़ाओाओाओाओाओड़ड़ मेकगाओाओाओद धरेंड़ाओाओाओ आपक! प्रॉट! प्रॉट! पक्ष।! अक्ष।! बडरो! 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 मदू, मदू, मदू मदू, खुब मदू, थाज़ा मुदू इस बटे साब, हमें, हमें लोस्पिट लेके लिए समाल, जल्दी किजिए रॉकरी साब, जल्दी मदू जल्दी आप यहीं रुकिए मौत भी मुझे तुमसे नहीं चीन सकेगी मरके भी, मेरी आत्मा हमेशा तुमारे साथ ही रहेगी मुझे तेरे आत्मा भात्मा नहीं चाहिए मुझे तु चाहिए तु, जेती जाती तु और तोध से पहले तु मैं मरूंगा अरे बड़े आय पहले मरने वाले पहले मैं मरूंगा नहीं टूट साथ टूट साथ, मदूट ठीक है I am sorry Mr. Karan कर दो कर दो तो ही नहीं सो क्या है जहाँ मैं तुझ में मेरे तालो जहाँ क्या है कि दुष्मन दुल्या क्या है किस्मत से हम आप लिल नारू जारू जारू एशा लुट जारी यारू जारू खमसी शीवा जारू हम एशा लगा जारू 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 कर दो लिल दून किन सकनदाओ कर दो तूप कमार जाएगा पखले अबे सचक क्या क्या मर जाने दूँ अबे तभी क्यों नी मर गया था जब तेरे माबाब तो जाके लाए तो और के तलबसे थे तूजे मालूम था कि तेरी जिंदीगी मदूले से रड़की आएगी अबे बोल तेरी मालूम था क्या आई ना इसलिए आई कि तू जिंदा रहा अरे पगले अब तो क्यों इस खुबस्वर जिंदीगी से मुह मोड़ता है देख तेरी अंधिरी दुनिया में फिर से उजाला करने के लिए कोई और मदू चलिया आएगी नहीं विपिन मेरी जिंदगी में मेरे दिल में मदू की जगा और कोई लड़की नहीं ने सकते है अरे यार अभी तेरा जखन ताजा है इसलिए तू कह रहा है लेकिन वक्त हर जखन को भर देता है नासूर नहीं भड़ता कभी विपिल्ट अबे यार ये नासूर है ये जखा मुझे तो वक्त बताएगा वैसे इन दोनों को ठीक करने का इलाज मेरे पास है चल दुआ अबे चलना यार तु घिज-घिज मत कर अब अबे इतनी राद गए तुम मुझे मंदिर में लायोगे पिल्ट देख करने मैं इन देवी देवदाओं के इतना नहीं मानता हूं यतना तू मानता है इसलिए इनके सामने कसम खा के तू जिन्दा रहेगा और मुझसे दोस्ती निभाएगा बड़ा जिदी है तू ठीक है जिन्दा रहने का वाइदा तू नहीं करता सिर्व इतनी कसम खाता हूं अपने हाथ तू जान नहीं दूँगा कितने दिन जिन्दा रहा मैं पिन के साथ दोस्ती निभागगा बस अरे ये होई ना बात चोड़ा मेरे माटी के शियर चलब चलते हैं अरे चलना ये तो खुले ही रहेंगे वो बंद हो जाएगा अ अरे ये क्या विपन तू कवाल का अदमी है पहले मंदर लेगा फिर यह शराब खाने में ले आए अरे वो कसम खिलाने का मंदर था और ये गम भुलाने का मजरयाल है आजा अरे जारकन एक संत्रा एक सोड़ा और दो गलास दो गलास क्यों अरे बैचना अरे मैं शराब नहीं पीताओ विपन अरे तो आज पीले इससे गम फुरो जाता है अरे विपन मैं नहीं पीताओं तू मैं नहीं पीताओं भाई मिले कुछ ठंडा लेओ बस अबे लल्ला नीमी की घुट्टी समझके पीले इससे फोड़ा फुनसी जखम नासूर सब साफ हो जाता है तू पागल है मैं नहीं पीताओं यार अबे अकम बखास तुझे मधू की कसम है पी पी ठसका लगा ठसका लेज़े शोलेगा खुनबार आवाँ देख करन अब तेरा साथ मिल गया है अब हम मिलके धंदा करेंगे कल चलेंगे शोलापूर और वहां से कपड़ों की जराब बड़ी एजनसी ले कराएंगे की आखों में प्यार तक दिन ना दिन ना दिन आया है अब उदर का जा रहे ये फस्सक्लास है उदर चल्ट तू चिंता क्यों करता है आपने पास फस्सक्लास का टिकट है बाबा, बाबा, क्या हो बाबा, तबे तु ठीकिना बाबा बेटा बेटा पाणी पाणी इलिए अभाग आरमसे ना से. बेटा, कोई, कोई, कोई डॉक्टर! डॉक्टर? करन, तू जाके कहीं से डॉक्टर कर, मैं ने देखता हूँ. मैं आया, बाबा! बाबा? वे बाबा, नााइ पारेशान वाथ तो बाबा, सब देखता हूं. बाबा, आ, रे जा, रे जा तुम. है ये प्लैस्ट Σबस्टरू कर दो है है वर बाव क्यों से लो आओगर करेंबंद्ट कर द Top कर दो दो हूँ कर, कर दो किर दो आया है दोक्साब आया आया है दोक्साब आया आया इपना पुछारी मस्ट भी अमैसिव हाट आटक आप लोग पुलीस को खबर कर दीजिए पुलिस? यहां, जी, जी. ए, चलो, चलो, तुम लोग! काय को फीर लगा रख यहां पर? चलो, चलो, अपना गाम को रख चलो! आप लोग पंचनामे पर साइन कर दीजिए और नीचे अपने पता लिख दीजिए क्यो? होट में आना पड़ेगा बैयन देनिकली आपको हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ मलने वाले का सामन क्या-क्या है? जी मैं, ये, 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 ये अबल रख, सामन ले लो ए, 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 गोच्चू! क्या है? ये गद्दा के लोग पेट रहा है, हाँ? यार, ये बहुत पिल-पिला है, यार मुझे तो कड़क बिस्तरी की आदत है, भई अबयो, जंगली कहीं के नरम बिस्तर की आदत डाल अभी तो सुर्फ फ्लैट लिया है, उसके बाद बंगला लेंगे, फिर बड़ी सी दुकान लेंगे अभी बहुत आगे बढ़ना है, बहुत बहुत आगे बढ़ना है कितना ही आगे बढ़ लो दोस्त अन्त में तो कड़क बिस्तर भई जाना है लकडियों के चिता पे अयययो, दिवाब मेरी मत मारी गई थी जो मैंने इसको पीना सिखाया इसको लेने के बाद भी निराशा की बात करता है तेरी ये दवाब बैसरे यार मेरे दिल का नासूर कभी ने भरेगा आरे भरेगा देवदास, जरूर भरेगा जखम है ना, जरा मरहम लगाने वाली कोई आने तुदे तेरी जिन्देगी क्या मैं अंदर आ सकती हूं? आये, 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 आये ना अहो भाग्य हमारे जो आप हमारे यहां पधारे आप यहां कहीं फड़ास फड़ास में रहती है मेरे मतलब ऐसे मिलने जोले से प्रेम भलता है जी नहीं मैं काफी दूर रहती हूं वैसे आप दोनों विपिन और करन है ना? वह करन है, मैं विपिन हूं यह तो खुशकुस्मती है हमारी कि आप दूर रहकर भी हमारे बारे में जानती है आई, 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 आप यहां बैठिए Thank you मैं जान सकता हूं कि आपको मेरा नाम कैसे पता चला जी, पुलिस स्टेशन से जी हां, वहां से आपका नाम और पुराना पता मिला उस पुराने पते पे गई तो चॉल वाले ने कहा कि कल से आप इस फ्लेट में रहने को आए है मगर आप है कौन और पुलिस तक हमारी तो लेने के लिए क्यों गई यह जानने कि जब पिता जी का हाट फिल हुआ तब उनके साथ ट्रेन में कौन था तो आप शिरीमान स्वरगवासी जी की बेटी हैं वह बरवाला भी कितना अंधा है उसको ऑढ्लया जिसके डुनिया में रोने वाले हैं और मुझे देहको चबे देखी इमिस्टर बेफिन ट्रेन में जो पितजी का सामान था वह आपने पुलिस के हावाले किया लेकिन एक ब्रीफ केस नहीं किया अंहां अगर उनके सामान में तो कुई की ब्रीफ केस नहीं था हाँ मिस्टर विपिन और उस ब्रीफ केस में दस लाक रुपे थे दस लाक हाँ अब समझ में आया कि जब हम डिब्बे में दाखिल हुए तो आपकी पिताजी हार अटैक में क्यों पड़े हुए थे हो सकता है कुछ मिनट पहले कोई चोर चक्का वह ब्रीफ के हाँ वही लेकर भाग गया होगा मगर एक बात समझ में नहीं आ रही है आपकी इतनी बड़ी रखम चोरी हो गई और आप इंक्वारी के लिए पुलिस को अपने साथ लेकर नहीं आई अगर सुराग न मिला तो पुलिस भी आएगी तो इसका मतलब यह अभी तक आपने पुलिस को नहीं बता है तो आपके पिताजी के पास हेरा फेरी के रुपे मेरे पिताजी बड़े इमांदार आग्मी थे समझे आप अब आप ये बताएए कि ये फ्लैक लेने के लिए आपके पास रुपे कहां से आए सिक्किम लोटी लग गई थी आप जूट बोलते हैं जबान समालिए आपने मुझे जूटा का आए मुझे जूटा का आप क्या समझती है में साब क्या आपके पिताजी को लूटकर हमने ये फ्लैक रिदाया है मैं सब इतना जानती हूँ कि मेरे पिताजी का ब्रीफ के स्ट्रेंज से चुराया गया है और उस कंपार्टमेंट में आप दोनों के सिवा और कोई नहीं था तो जाईए फिर थारे में जाकर रिपोर लिखा दीजिए मेम साब आपके पिताजी को लूटना होता ना तो हार अटाक के बाद उनकी जान बचाने के कोशिश नहीं करते हैं बागते कुछते डाक्टर ढूंड कर नहीं लाते हमारा उकार मानने के बजाए आप हमेर इल्जाब लगा रही है आप जैसे असान फरामुष लड़की देख हमने आज तक है इसे क्या देख नहीं है जाए पुलिस में आगर बोल लखा दीजिए चलवादी ये भाज हमें जाए ना वो दसलाक मेरे काले धन के रुपए थे साधना मैं पुलिस में नहीं जा सकता तो मैं जाओंगे पुलिस के पास तर पाहर मेरे सosphा कोई नहीं जानता कि उस ब्रीफ केस में मेरे दसलाक रुपे थी लेकिन सेज जी हो सकता है कि बाद में आप खुद सोचे कि मेरे पिता जी ने कैसी बात करकी उसाधना उस नेक और एमानदार आत्मी के बारे में ऐसी घटिया बात में मरते दम तक नहीं सोच सकता और तुम भी उन रुपयों के बारे में सोचना छोड़ दो जिसके नसीब में थे मिल गये उसे यह ले दो सो रुपय तु समझ गया ना करना क्या है यह कुल समझ गया आप फिकर ना करो बोलता हो ना सरकार आपका गुच्छा ख़़ा हो गया बालों का गुच्छा बालों का अरे साला इसको भी आज ही ख़़ा होना था सरकार, वो घर से कोई निकली देखो अब ख़ड़ा कर, ख़ड़ा कर, नमस्ते में साफ, जिस तरफ ये बस जा रही है, उसी तरफ मैं भी जा रहा हूँ आये रिक्षे में छोड़ देता हूँ No, thanks No, thanks Thank you, sir लगता है आप मुझसे नराज हैं आप क्यों लिक्षे से उतर गए? वो तो लिक्षा था मेम साब, अगर मैंने आपको हवाय जाज से देख लिया हुता ना, तो खरकी तोलके जब कर गया हुता आप क्यों मेरे पीछे पड़े हैं? आज़ो, धैरो चलो चलो यहां तो आप नहीं जानते कि किस जगत कैसी बाती की जाती है या फिर जान बुछ कर करते हैं कहां जाना है में साफ? मांट रोड तुम्हारा रिक्षा इतना तंग क्यूं है? और चोड़ा नहीं हो सकता था संपनी बनाता है साथ जाकर उसको बोलो आप कहां जाएंगे? मिलन मंसर वो कहां है? इसी रास्ते पर है पहुशते ही आपको बता दूगा साप मुझे भी बता जाना सारा दिये मोड़ो मैं और ये मिम साफ पती-पत्नी नहीं है बात जोना देर में समझ में आती है तुम से कहा था न धीरे चला? आपने डोन के लिए कहा था साप मैंने तो ब्रेक मारा है ब्रेक न मत लगाऊ ये साम्कों समले में हाथ वा लग रहा है जहां नहीं लोगे js怕 इसके कर दो अरे गर जाऊं के में इसके कम पर साफ दो कर दो कर दो कर दो है जाव चाहिए टावर्ण डाव अच्छा को छाया अच्छा वीजय हुआ क्या पांगड़ास को फशा भाए टीमक्राइख है मैंत भाविशन वोगों किरने विज का भीजा को आप है अब जंगल में बैटके इश्क करना लैला मजदू, बाद में शायर को जाना पैदल, सारी अकड़ निकल जाएगी, संजा क्या है, यह किस बयाबार में उतार गया, आसपास कोई सवारी भी नहीं, आप चेंता मत किजी, मैं तो हूँ, अहां, वो क्या कि, एस जी की बस यहां स जी वहां देखिए, वहां बिल्कुल प्लेन समतल है, वहां चले, वो, पेल, पेल, वो, हां, बैठिये ना, इस पे, कहीं आपकी सारी मैली ना हो जाए, नहीं, नीचे घास है ना, आपको घास पे बैठने दू, हो सकता है, शर्वश्री, पंडित, क्यान सागर की बात सत्ती हो जाए, बैठिये न, ब्लीज, बैठिये, क्या कर रही है, आप, पंडित क्यान जी, वो कौन है, आपने उनका नाम नहीं सुना, ले जी, बहुत बड़े जोटिशाचारे है, पिछले हफते उन्होंने मुझसे कहा था, बालक, तेरे जी बन जाएगी और तू उसका दास, एक बात उन्होंने और भी कही थी, तो उसका नाम सरस्वती वाले साथ से शुरू होगा, आपका नाम साथ से शुरू तो नहीं होता न, ऐसे आपका नाम क्या है, बताएए न, साधना, साधना, आप वो लड़की नहीं हो सकती, पंड़ जी ने ये भी कहा था, कि उस लड़की के पिता मध्यमबरगी होंगे, मेल क्लास नौकरी पेशा, आपके पिताजी के पास तो लागों रुपे थे, नहीं नहीं, वो पैसे उनके नहीं थे, वो पैसे जिनके थे, उनकी यहाँ पिताजी नौकरी करते थे, नौकरी, यानि की नौकरी पेशा ही थे, तब तो उनकी दूसरी बात भी सत्य निकली, तब तो तुम ही हो मेरी संगीनी, मैं, देखो, देखो साधना, तुम इस तरह में से मुझ न फेरो, तुम ही मेरा भविश्य हो, तुम ही मेरा तूचर हो, और मैं, मैं अपने भरुष के बारे सब कुछ जानना चाहता हूँ, सब कुछ, सब कुछ बता हो सकता क्या बता हूँ? यही, यही कि वाकई तुम नौकरी ढूने के लिए निकली थी मैं पालूँगा उन सब को, मेरा भवेश्य किसी की नौकरी करे, उसे सहा नहीं जाएगा सुनो, आज से तुम्हारी सारी जिम्मेदारियां मैं समालूँगा मैं, मेरी जिम्मेदारी है तुम किस सोच में ढूबी हो जान? जिम्मेदारियां जिम्मेदारी? भाई, बहन, मा सुनो तु, रात को मुझे बड़ा अजीब सपना है कैसा सपना? यही कि हम दोनों की शादी हो गई है और सुहाग रात कोई जगडा हो गया कैसा जगडा? यह कि तुम बच्चा चाह रही थी और मैंने का नहीं जानम बच्चा अभी नहीं सबसे पहले मुझे तुम्हारे भाई को पढ़ा लेखा कर उसको अच्छी सी नौकरी दिलवानी है और उसके बाद तुम्हारी बहन के लिए एक अच्छा सा वर ढूणना है उसकी शादी करानी है तब हम आलाद का मूध देखने के लाहिक बनेगे वैसे मैंने सपने में कोई गलत पैसला तो नहीं किया ना नहीं ना अब चलो कहां? मा से मिलने किसलिए? ताकि उन्हें पता चले कि इस दुनिया में तुम जैसा महान और नेक इंसान भी है बिलकुल ने देखो साधना बड़े बुडों ने कहा है नेक की कर और दरिया में डाल और मैं इस बात में यकीन करता हूँ क्योंकि मैं अपने किये को कभी जताता नहीं मेरे तो कर्म बोलते हैं और फिर दीरे धीरे माता जी को, यानि कि हमारी सासे जूप मेरी सास ऊजी को सबकुछ पता चल जाएगा ये मेरा साभागे था कि मैं तुमसे मिली और तुमसे मिलकर मैं अपने पिता जी की मौत की दुर्भागे को भूल गई हूँ तुम चुनता क्यों करती हो जान मैं तुम्हें पूरी तरह से सवागवती बनाऊंगा लेकिन एक शर्त है तुम्हें सवाग रात वाले दिन बच्चे की जिद नहीं करो पक्का वादा रहा है न अली, यहाँ ठैरो ना, देखने तो दुरना चाओ तेखो ना यहाँ, कुछ चूब रहा है यहाँ कहाँ, बलाच खुल खुल ना, खुल खुल दिखा तुम्हें गिक कासं देखो आपके पिताजी क्या ऐसे ही रोज देवी की पूजा किया करते हैं? हाँ, अपने धन्दे के लिए अच्छा, तो क्या आप मुझे अपनी एक फोटो दे सकेंगी? क्यों? मैं भे इसी तरह से रोज आपकी पूजा किया करूंगा दरने की बात नहीं, आला नहीं ये कान में तो फिर आप देँगी फोटो मैं देवी तु नहीं, जिसकी पूजा की जाये अरे आप देवी नहीं मेरे लिए तो महा देवी है ऐसी जानदार प्रतिमा है जिसकी घर के साथ साथ मन मंदिर में बिठा कर पूजा करनी चाहिए अब समझा सपने में वियाक दर्शन कर लेता हूं तो मेरी कमाई चौग नहीं हो जाती है काश के आपके साथ संपर्क भी चम जाता कैसा संपर्क घनिष्ट बहुत गहरा कभी न छूटने वाला लेकिन मेरे ऐसे नसीब कहां कि जो आप मेरे घर आके बिराचे आपना सही तो आपकी फोटो ही सही लक्ष्मी जी मुझे आप चाया देंगी क्या देंगी देंगी न क्या देंगी तो आपने कान में लगा है बोल क्या मांग रहा था मेरी बेटी से हाँ फोटो फोटो मांग रहा था मेरी बेटी से तुने क्या क्या इस पर मंत्र फूंके है मैंने अपने कानों से बराबर सुना है संपर्ग जमाना है अपने घर में ले जाना है खबरदार अगर ये घर से गई तो इसकी टांगे तोड़ दूँगा साथ में तेरी भी माफ कर दीजे सेट जी नादानी में भूलो गई अकेला हूं सेट जी बचपन में कुम्ब के मेले में माबाप छोल कर चले गए थे कुम्ब के मेले में तब से संपर्ग बनाने के लिए भटक रहा हूं भावू को गया था माफ कर दीजे सेट जी कैसे माफ कर दो तू जाने क्य क्या कह चुका है मेरी बिटिया से हाँ अगर संपर्ग जमाना है तो यहीं रहकर जमाना होगा मेरा घर जमाई बन कर रहना होगा तो मंजूर है या नहीं तो मंजूर है ससुर जी सॉरी डार्लिंग ज्यादा इंतजार तो नहीं करना पड़ा तुम्हारी बला से कभी पार्क में बुलाते हो तो कभी समंदर के किनारे लेकिन अभी तक घर चलकर मां से मिलने की फुर्जद नहीं मिले जब भजन कीरतन गाना होगा तुम आजी से मिल लेंगे तुम्हारे साथ प्रेम गान गाने के लिए ती ये सुनसान जगह ही अच्छी है चुड़ो न मुझे जब बे मिलती हूँ एक ही भूठ सवार रहता है तुम्हारे सर पे अरे जब अपसरा सामने हो तो भूठ क्यों नहीं सवार होगा साथ नरानी अब ये मसका पारिश बंद करो मेरे सर पे तो सिर्फ परिशानिया ही परिशानिया है बढ़ती जा रही है ये लो को कि नरी है तुमने मुझे समझ किया रखा है शाथ न तुमारी कसम मेरा फरस खाली हो गया जरूर्बत बढ़ी कर्ना चाहता हूं तुम्हारा दिल तुमारी परस में है क्या में तुमसे रूपीय ने ने लगू तो इसा लगीगा जैसे अपना जिसम बेच रही तुमय दिन चर चुके है मुझे क्या? दो हफ़ते से ज्यादा फिर वही केस बस यही है मेरी भेंग जी और यह साधना है मानना पड़ेगा आज तक अब जितनी भी केसिस लाए है उन सबसे सुन्दर है यह कैसे केस डॉक्टर? क्या ही पहले भी दूसरी लड़कियों को यहाँ लाते रहे हैं? लोग अकसर ऐसे केसिस मेरे ही पास लाते हैं क्योंकि मैं अबोर्शन में एक्सपर्ट हूँ अबोर्शन? हाँ यानि गरपाद कोई खास तकलिफ नहीं होगी आप 8-10 गिंटों में अपने घर जा सकेंगी इसका मतलब यह हुआ कि जूटे बाते करके यह दूसरी लड़कियों को भी अपनी वासना का शिकार बनाते रहे हैं और उस नीच काम में आप इनकी मदद करती रहे हैं देखो लड़की, यह क्या करते हैं, क्या नहीं मैं इसकी जिम्मेदार नहीं मैं तो अपना फर्स पूरा कर रही हूँ और आजकल तो गरपाद की इजाज़त कानून भी देता है इजाज़त देता है परिवार नियोजन के लिए किसी कवारी लड़की की जिंदगी तबाह करने के लिए नहीं और आप भी ये मत समझेगा, मिस्टर कि इस बार भी आसानी से बच निकलोगे मैं उन कमजोर औरतों मैं से नहीं हूँ जो तुम जैसे भेड़ियों का शिकार बनकर भी चुप रहती है नारी अधिकार के सामने लड़ना नहीं जानती अगर तुमने मेरे साथ दयाा है किया तो इस समाज में तुम्हारा रहना में मुश्गी करदूगी मगर कौन का रहा हैंकार देखो तुम मीरी बात तो समझजे रहीए देखो मेरा अपन तो घड़ है नहीं मैं ब्याकर तुम्हे कहां ले जाओंगा मैं खुद तो करन के साथ में रह रहा हूँ अभी अपना घर बनने में महीनों लग जाएंगे इसलिए तुम इससे छुटकारा पालो हर्गिस नहीं बहुत आचुकी तुम्हारी चिकनी चुपडी बातों में अब साफ सुन लो, तुम्हे फौरण मेरे साथ ब्या करना होगा और चब तर घर ना मिले, मैं मां की साथ रहे लोगी देखो, तुम भी साफ साफ सुन लो, तुम मेरी मजबूरी नहीं समझायाई लो फिलाल मैं बया नहीं कर सकता, भेंजी जो कह रही है वो ठीक कह रही है, तुम अबर्शन करा लो ना वरना समाज की कलंक से बच नहीं पाओगी, बर्भाद हो जाओगी तुम मैं बर्भाद हो गई, तो इन मिस्टर को भी चैन से जीने नहीं दूगी आरोतों की सुरक्षा के लिए हैं कुछ संस्ता है, उनका दर्वाजा खट खटाओंगी, इन मिस्टर की अस्रियत सारी दुनिया को बता दूगी, और आप की भी मेरी असलियत आप समझती है कि अबोशन करके आप अपना फर्स पुरा कर रही है, जी नहीं, रूपिय बटो रही हैं आप, पेबस अबलाओं की मुसिबत से पैसे कमा रही है, एक औरत होकर भी आप इन जैसे लुटेरों को शेय दे रही है, जो बोली भाली लड़कियों को प्रेम जाल में फास कर, उनकी आप रूल उटते हैं और आप बिजनेस बढ़ाते हैं, चली है मुझे कलंग से बचाने, औरत जात के नाम पर आप खुद एक कलंग है, साधना ने ठीक ही कहा है, मिस्टर पीपिन, आप फिर ऐसे केस मेरे पास मत लाइएगा, और सुनिये, अ आपके खिलाफ कोई कदम उठाया, तो मैं इसका साथ दूंगी, साधना ने मेरी भी आखे खोल दियें, डॉक्टर बहन जी, मेरे भी जमीर को चरगाती है, मेरी पिछली सिंदगी के लिए, मेरा समीर मुझे मलामते दे रहा है, आज से, आज से मैं नई सिंदगी शुरू कर सिर्फ दो हफते, उसके बाद हम अमेरे शा के लिए पत्री पत्री बन जाएंगे, साधना तो मैरे बच्चे की मा बनने वाली ही बिपिल, तो मैं उसकी साथ फॉरण शादी कर लेंगी चाहिए, वरना उसकी जिंदगी तबहा हो जाएगी, गुद्धी भिष्ट हो गई है साधना जैसी कंगाल से शादी करके जंजाल के सिवा कुछ नहीं मिलने का है, अदे सेट धनी राम की बेटी से शादी करूँगा तो करोड़ों हाथ में आएंगे करोड़ों, ऐसा सुनहरा मौका बार बार नहीं आता, मैंने तुस्से कहा था न, नरम बिस्तर पर सोनी क्या अब हमें महलों में जाना है, महलों में, अपनी नरम सेज के लिए तुम किसी की जिंदगी में काटे बो रहे हो विपिन, जो भोगे, वही काटोगे, एक दिन तुम्हारी ये नरम सेज काटोगी, सेज बन जाएगी हाँ, अबे तु ये भाशार देना बंद कर, और मेरा उस इसलिए मैंने सोचा है कि मैं उसे किसी गाउं में ले जाता हूं, तु मेरे साथ चलेगा, वहां से मैं चुप चाप कर सकाऊंगा, तु उसे मारो करे ना, यहां कि मैं सिर्दही नाम की बड़ी से शारी कर लिए, क्यों, कईसा लगा पिलेंगी है, हद नीच और थर्ड क्ला अरे पाखंडी, साधना जैसी भली लड़की के साथ तो फरेभ मत कर, हाई लगेगी उस बेचारी की, अवे, तु क्यों उसकी वकालत कर रहा है, तु दोस्त मेरा या उसका, यह मत भूल, मंदर में तुना दोस्ती निवाने का समकाई है, अब निवा दोस्त या, यह दोस्त वे गुंडे भी खरीदे जा सकते हैं, क्या का, गुंडे? हाँ, वो उसी हमेशा के लिए रास्ते साथा देखे, यह लिए के, तुम कतल कर आपे? हाँ, मैं उसका कतल भी करवा सकता हूँ, अपनी मंचिल को पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता है, अरे डार्लिंग, साधना, हाँ, मैं डार्लिंग, आई लव यू, सौ साल जी होगी तूम, मैं तो तुम्हारे खैले में डुबा हुआ था, अगर तुम ना आती हमे तो तुम्हारे जुदाई में समंधर में कूत के मर गया हूता, अरे मेरी रैनी के चेरे पे लाली आगी देखे, ललका होगा, ललका गोलूशा। मा को पता चल गया है कि मैं, वो तुमसे मिलना चाहती है, तुम्हे जानना चाहती है। घर चलकर उसे यकीन दिला दो कि हम दोनों शादी करने वाले हैं, प्लीज। तुम्हारी मां से मिलने के पहले, तुम मेरी मा का आशिरवात लेला, हम इस वक्त गाउँ चलते हैं, ठैरिये सादना जी मच जाए ये विपन के साथ, ये छल कपट कर रहा है आपके साथ अरे चुप करना यार, इसे मजाग करने की पुरानी आदत है, आ हम चलते हैं न डार्लिंग, चुलो ले ये मजाग नहीं है साथ ना जी, ये भाकारा है आपको, मेरा यकीन कीजिए, मैं भगवान की कसम खाकर कहता हूँ, बेपिन की जिन्दीगी में ना कोई मा है ना कोई बा मतार, दोस्ती के नाम पर क्लें का तू, दूर कितना मी जोर लगा लेकिन मैं इस कंगाल से शादी नहीं करने वाला नहीं बेपिन, ऐसा नहीं होत मत लगा, अगर मैं शादी करूँगा, तो किसी दौलत बन की सकारूँगा, सब्सक्राइए, जो करना है जो कर लोग जाए, सादना जी, सादना जी, रही हमत, देखिए हमत से काम जीचे, यह बितन वकूफ, आप चलिए खर में आपको खर शोर देता हूँ, चलिए, घर जाने से तो अच्छा है कि मैं समंदर में खुद कर अपनी जहान देता, अब मैं किसी को अपना मूँ दिकाने के काबिल ने रह मुझे यकीन है कोई ने कोई रास्ता निकल आएगा, लेकिन मैंने मा से वादा किया था, कि मैं उसके होने वाले दामाद को अपने साथ लेकर आओंगे, घुमा, वादामाद आपकी माताजी तक जरूर पहुंचेगा साथ नाजी, जिया, मुझे उम्री दे के मैं सारी उलजुनों को सुलजा सकोंगा, ये क्या किया तुम दोनोंने, मा ये हो, बहुश हरमिंदा हूं मा जी, उस गलती के इभाफ ही मंगता हूं आपसे, जो मैं और आपकी बेटी जावनी की जोश में कर बेड़ेगा, ये अब क्या कह रहे है, मैं ठीक ही तु कह रहा हूं, हम दोनों शादी करेंगे तो क्या हुआ, शादी से पहलो इस हरकत को गलती ही कहा जाएगा, अब होश में तो है, पूरे होश में हूं, कहा था तुम से, अब हर उलजुन को सुलजाना मेरा कामन है, बहुत जल्द तुम्हारी शादी हो जानी चाहिए, तु मा मनने वाली हो, ये बात अरोस परोस पे जार देन चुप नहीं सकती, ठीक कहते हो बेटा, कितनी जल्द हो से के मेरी बेटी से शादी कर लो, हम कली ब्याह कर लेंगे माची, अच्छा, क्य जीव, जरूर समझाव, बेटे, जाओ, सादना जीव, ये क्या किया आपने, कोख में बच्छा किसी और का हो, और पती कोई और बने, ये कोई भली औरत स्विकार नहीं कर सकती, जब बच्चे का बाप आपका पती बनने को तयार नहीं तो फिर और क्या किया जा सकता था कोई और उपाई हो तो बताई आप मुझे मैं मेरा पती बनना पड़ेगा उसे किसी और से ब्याहा नहीं करने दूंगे उसे उसकी दखाबाजी सारी दुनिया को बता दूंगी और मेरे तरफ से आप गवाही देंगे, वो डॉक्टर गवाही देंगी मैं समाज में उसका रहना मुश्किल कर दूंगी उसके पहले वो दुनिया में तुम्हारा रहना कतम कर देगा मुश्क कह चुका है, वो कातल गुंदे लगाएगा तुम्हारे पीछे ठीक है, कर देखातम, मैं इसके लिए भी तयार हूँ जमाने का कलंग छेली से तो बहतर है कि मैं मर जाओ तुम्हारे मर जाने के बाद तुम्हारी मा और भाई भेहन का क्या होगा ये सोचा तुम्हें क्या वो खुश रह सकेंगे, कौन पाने गा उन्हें भर के तुम तु बच निकलोगी, तुम्हारे अपनों को डसेगा तुम्हें जीना होगा साथना अपनी मा, भाई और बहन के लिए जीना होगा जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दुआ उसी में सबका भला है हम अपने भले के लिए आपके जिन्दगे क्यों बर्बाद करें पत्नी के बारे में आपके अपने कुछ अर्मान होंगे करेलू जीवन के कुछ सपने होंगे सारे सपने तूट गए सारे अर्मान मिट गए उसी दिन जब मेरी मदू ने दम तोड़ा उस दिन मैं भी मर गया चलता फिरता हूँ, सासे लेता हूँ वगर अंदर से बिलकुल मर चुका हूँ मैं इस जनम में मदू के सिवा किसी और लड़की से प्यार करना मेरे लिए मुम्किन नहीं इसलिए तैय कर लिया था कि मैं कुवार ही रहूंगा लेकि अब मैं तुम से ब्या कर सकता हूँ क्योंकि हमारी शादी तो एक समझोता होगी हम दुनों की बीच ताकि समाज में तुम्हारे घरानी की इज़त बनी रहे मा बनने से पहले तुम्हें पती मिल जाए और तुम्हारे आने वाली संतान को बात ये भी सोचा है कि आपको क्या मिलेगा उस समझोते से एक ऐसी पत्नी जो किसी की जूठन है ऐसी हुलत जो आपका खुन नहीं घरेलू जीवन जो बिलकुल बनावती होगा कुछ दिरों की बाद आप सोचेंगे कि ये कहां भज गया मन का ख्लेश आपसे सहा नहीं जाएगा कोई ख्लेश नहीं होगा बलकि खुशियां मिलेंगे मुझे अगर इनसान समझे तो दूसरों को सुखी करने में भी एक निराला ही सुख है मदों की मौत के बाद मैं कम ही समझ नहीं पाया कि मैं क्यों जी रहा हूँ, किसलिए जिन्दा हूँ लेकिन अब जीने का मकसद मिलेगा मुझे मैं तुम सब के लिए जूँगा, तुम्हारे आने वाली संतान के लिए जूँगा मैं कुछ जिन्दियों के काम आ सकूँ, तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा लेकिन मुझे डर है, उस नीरस जीवन से आप देरे देरे ऊप जाएगे नहीं, अपने आप पर विश्वास है मुझे, ब्या के बाद हम एक छट के नीचे तु सोऊंगे, लेकिन एक बिस्तर पर नहीं हमेशा एक परदा रहेगा तुम्हारे और मेरे बीच में मुबारुख जुज़जी, पेका हुआ है पेका कितने प्यारा लग रहा है, बच्चे को कालाखी का लगाओ बहें, किसी की नज़र न लगे आईए जुज़जी मुबार्ख जुदीबी पास आओ करन बेटे को गोद में नहीं लोगे क्या क्यों नहीं बच्चा बिलकुल अपने बाप पर गया है भगवान न करे क्यों नहीं क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा बेटा तुम जैसा निकले मुझे खुशी होगी अगर ये अपनी मा जैसा निकले अज जल्दी घर आईएगा पती सेवा हो रही है भावी अरे करन भाया आज फेरा के ले कभी तो भावी को हमारे घर लेके आईए आप देवर पर हुकम चलाएंगी कभी इनसे भी कहिए आपको हमारे घर लाएं खर पहले मुझ मीठा कीजिए किस खुशी में? मेरे घर बेटा हुआ है मुबारा को करन भीया थैंकिई भावी चलिए जी अभी चलिए अपने भातीजे को देखने मेरा भातीजा अरे करन भीया आपके पाटनर है भाई समान है इनका बेटा आपका भातीजे नहीं हुआ क्या चलिए फॉरण हाँ चलेंगे चलेंगे फिर कभी अभी चलिए मैं बच्चे की मा से भी मिल लूँगी आसक दर्शनी हुए अरे सोच क्या रहे है चलिए ना आप उनके बच्चे को नहीं देखना चाहते क्या बच्चों से कोई भी नजर नहीं चुराय करता भावी हाँ कभी कबार बढ़ों से नजर मिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है अचा बगबग बंद कर चलेंगे लक्ष्मी जरह मुझे काम से फुरसत पाला नहीं तो फिर तो में लेके चलेंगे अभी तो मुझे इसे धंदे की बातचीत करने है अब मुझे ताक राय खड़ा खड़ा चल बहर में चलते हैं बेटे ही फुजी में कोच जश्न मश्न मनाते हैं चले लीजे भावी यह ले मेरे बेटे की परवरेश में किसी बात की कसर ना रह जाए तुम्हारा बेटा तुम कुछ भोल रहे हो विपिन मेरी धर्म पत्नी ने उसे जनम दिया है वो मेरा बेटा है सिर्फ नाम के लिए करन लोगों की आँखों में धूल चौकने के लिए उस बच्चे की रवों में जिसका खून बहरा है वो उसकास लिवाब है अरे तुम तो अपने खून को गर्म में कुछल देना चाहते दे पिपिन उसे जीवन दान देने वाला मैं हूँ उसकी रक्षा करने वाला मैं हूँ बढ़ाबने ये रुपे अपने बेटे की परवरिश में खुद अपने दम पर करूँगा जानता हूँ तेरा ताम उस बेटे की परवरिश तो एक तरफ रही मेरी मदद के बिना तो उसकी मा को दो वक्त की रोटी भी नहीं खिला सकता क्या कहा तुमने? हाँ बुरा ना मानो करन अपने आपको पहचाने की कोशिश करो आज तुम्हारी जिंदगी में जो भी ऐशो आराम है वो मेरी वज़ास है मेरी देन है अगर मैंने तुम्हें अपने साथ ना रखा होता अपना पार्टनर ना बना रहा होता तो तुम्हारी हैसियत वही सलक्छाप जो अपने वहाच छाप फा के मस्त फेरी वाले की होती शुक्रिया वेपिन मेरी वाकाद याद देनाने का बहुत-बहुत शुक्रिया मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता दरके कि मुझे भागेदार बनाकर आप मुझे रितना बना आएसान कर रहा है अरे मुझे उस फेरी वाले की फाके मस्ती मन्जूर है मगर आश वराम की जिंदगी के अपने खुद्दारी बेचना मन्जूर नहीं आज से तुम्हारी हो मेरी भागी जारी खतम करना पागल मत बनाओ तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे मंदिर में तुमने भागवान के सामने दोस्ती निभाने की कसम खाई थी दोस्ती निभाने की कसम खाई थी मगर काम धंदे में भाग जारी की कसम तो नहीं खाई थी निभाता रहूंगा दोस्ती लेकिन बागी के मामलों में तुम्हारा रास्ता लग, मेरा रास्ता लग चलता हूँ छोड़ी बोतल, खाना खाने चलिए आई, आज से मैं सिर्फ प्यूँगा खाओगी तुम क्यों? आप क्यों नहीं खाएंगे? इसलिए कि मैं तुम्हें खिला सकूँ विपिन का साथ छोड़ दिया कड़की तु आएगी किसे वोई तड़क छाप फेरी वाला यह जानकर मैं बहुत खोच हुई इस घर में खाने वाला है यह कौन? मुन्ने के भी उमर मेरी जैसी, पीने की है विपिन ने चैलेंज दिया है तो आप भी आगे बढ़कर दिखाएं कुछ करके दिखाएं खाके बढ़के, कुछ करके? क्या करके दिखाओं? आई तो तुम घड़ी हो? नहीं मेरा मतलब अब आप फेरी वाले नहीं बनेंगे तो फिर क्या बने होगा? इतने दिनों से गार्मन बिजनेस में है कुछ ने कुछ से सीखा होगा अब अब आप अपनी खुद की नहीं डिजाइन्स तेयार कीजे घर में मशीन भी है मैं कपड़े सी दूँगी और दुसरे फेरी वाले उस डिजाइन को बेचेंगे मैं ड्रेस डिजाइन कर दिकूँगा जाइन्स हाँ क्यों नहीं मैं हुना आपके साथ हर तरह की मदद के लिए अपने आप में विश्वास चिखाकर एक पर कोशिश तो कीजे यह क्या करने लगे आप नाप ले रहा हूँ नहीं डिजाइन का ड्रेस तयार करने के कोई मॉडल की जरूद होती ना तो सैचीश भात पच्छीश यह उपर का नाप लेना पड़ेगा तब ही ठेस बनेगा न देखे जी ऐसी चुई मुझे ख़़ी रहोगी तो कैसे चलेगा तुम ही यह कहा था कि ड्रेस में बनाओ तन के ख़़ज़ई और हाथ तो पर कर लीजी प्लीज प्लीज यह सांस लेना कम कीजिए प्लीज क्या हुआ कुछ नहीं तुमिर ऐसे भाग क्यों गई नाप लेना बाकी है आए न कल प्लीज यह भी ठीक है नाप लेने से फायदा क्या ट्रेस बनाने के लिए प्लाब अगरे की जरुद परच्छी है फिलाल पैसे कहा से आएंगे कितनी रुपे लगेंगे यह कुई तीन-चार्स दो रुपे हो जाएगा कुछ ने कुछ बगवान जरूर मदद करेगा हुआ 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 यह रुपे मेरे तक्षे पर कैसे है यह चाहिए अरे रुपे यहां कैसे भगवान जब देता है तो छपर फाड़ के देता है हुआ हमारे छपर में तो जरार तक नहीं और तुम के हुआ मेरा ख्याल है। तो महरे कानों में बालिया हुआ करती थी RAW सिर्फ ख्याल है याकिन नहीं हमें साथ रहते हुए मतनों बीत गए यानि कि थी बालिया और भालिया बेच कार तुम्हें रुपे लाई कर न बेचिने गिर्वी रखी हैं अब ये रूपी हमारे काम आएंगी वो बालियां किस काम की ये तुमने अच्छा नहीं क्या साथ नहां इस वक में बहुत छोटा महसूस कर रहा हूँ ये घर चराने के लिए तुम्हारे जेवर वेके लानत है मुझ पर अब फुजूल परेशान हो रहे हैं मेरे लिए बेकार है सारे जेवर मेरा शिंगार देखने वाला है ही कौन आपका कारोबार चल पड़े तो छुड़ा लएंगे वो बालियां अब चेट पर चाई पीकर जाए बाजार और जरूरी सामान लाकर जुच जाए अपने काम में अरे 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 रोक क्यों रहे हो मेरे मुलने राचा अरे रोने की क्या बात है ऐसे तो साधना एक नई लंगूडी लाव पहलवान ची के लिए हमें भेगो बैठें देखो शैतान तो फिर गोद में क्यों लिया पालने में ही रहने देते अरे बाप के बाहों से बढ़कर कौन सा पालना हो सकता बेटे के लिए अब तो इनी बाहों में पलकर बढ़ना होगा विटा सिर्फ तुमार नहीं तो जी रहे हम सिर्फ इसके लिए मुझे दीजे मुन्ना आप कप्ड़ बेदल डालिए आप अब बहुत ही अच्छी केमिस की दुकान मिल रहे हैं क्या मुसीवत है यार तुम्हे को दूसरा बाप नहीं मिला था हलो हलो टेस्टिंग वन टू स्री फोर टेस्टिंग आउं भैरा नहीं हूँ तुम बोलो आप क्या यह पापा एक बहुत ही अच्छी केमिस की दुकान मिल रहे हैं आप कहें तो मैं खरीद लूं क्या हूं कार्मेंट की फैक्टरी तुम ने खरीद ली, ट्रांसपोर्ट की कंपणी भी तुम चला रहे हो, जो चला रहे हैं? एक दिन आपका दामाद कितना नाम और धन कमाता है कितना नाम और धा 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 से धन तो तुम क्या सिर्व नाम और धन पैदा करने के लिए मेरे दामाद बने हो तो और किस लिए बना हूँ अवलाद पैदा करो गोबर गणेश अवलाद पैदा करो देर साल हो गए तुम्हारी शादी को तुम्हारा इस ससूर घर में बैठे-बैठे मक्षिया मार रहा है अब इस उमर में और क्या मारेंगे ये? कुछ नहीं मुझे एक नवासा चाहिए दिल बहलाने के लिए क्या है कि क्यों परिशान करते हो पापा को? है? है? हलो, हलो, ये तो चल रहा है हाँ अब माँ की जीवन फी जोटी है तो कर दो कर दो कर दो जीना है अब मुझ को तेरे लिये जीना है अब मुझ को तेरे लिये जी ये उम्र मेरे भी ले कर दिये जीना है अब मुझ को तेरे लिये अब मुझ को तेरे लिये अब मुझ को तेरे लिये हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है तुझा नहीं आथे पे बिली अशाजी मा पिर जुल है बनी पाके तुझे जीने का सहारा वा मिला वदली मेरी जिन्दगी ये वर जाने या दिल जाने ये दिल जाने या हम जाने एहसान क्या तुने हम पर किये जीना है अब हम तो तेरी जी जीए अमरे मेरी जीए करे जीए जीना है अब हम तो तेरी जीए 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 झाल जीए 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 कर दो जानने तेरे नाम से समाना ये मुझे तु ऐसा वारिस बने एक दिन वा मुखत का मैसी आसु तरे प्यार में धूपाना दे आसु तेरे हम भी जाएं हम भी जाएं आसु तेरे हर फर तु खुश्य आपार रगतिये जिना है अब हमसे तेरे लिए जिये उम्र में धिते हर जिये जिना है अब हमसे तेरे लिए ज चिना है ये जब हमसे धूपा जिना कर दो दो बाइब और चे दर कि दो गैंग अां आई बद्माश हुँ अरे विपिन, कमाल, ये चमातकार कैसा, तुम और मंदिर में, क्यों, नास्तिक भी तो नहीं था, भग भी तो नहीं थे, तुम जैसो को भगवान या तो मुसीबत में याद आता या जरूरत में, बिल्कु ठीक कहा करन भया, मैं तो मा बनने के लिए भगवान के चर्ण में ज बड़ा ही प्यारा बेटा पाया है आपने, यह बच्चे की मा है न करन भया? जाओ, अब चली ना घर, चलो, अच्छे चलते हम, एक मिला, मैं जर बच्चे को प्यार तो कर लो, आ बेटा, मेरे गोद में आओ, मैं पापा के गोद से किसी के गोद में नहीं जाता, मामी के ग पेटा पैदा करके हमें गोदे दो किसी आनात आश्रम से ले लीजी चलिए चलता हूँ भावी चलो मुन्ना ए मुन्ना ताजा साधना मुन्ने राजा साधना कहाँ चलेगे लुनो आप आगे आज सवेरी नहीं शाम को नहीं सर्थ होना था मुन्ना का है माई थी अपने साथ ले गई कल छोड़ जाएगी अच्छा यह कल्दा यहां क्यों बड़ा है मुद्द से इतने दिनों से तुम सक्त बिस्तर बे सोती हो मेरे पती भी तो सोते है हुआ कलुम अभाट्मूद मुद्ध नह डर्म नहीं नहीं आंड वो, चाल का वक्त कुजए चुजए चुगा है! Thank you! कि लड़न कमें, चीजए उना है! कि लड़ों, हो कि जड़ा सक वाक on depend a you, की पूछ प॥ाँ में, IST बड़ा! ब़ाया कि में वेश अपयाा कीो, शाक पूछने ब ए compensation, iau भी आवाए रहा हैं! का वाए ही है, अ दो ची ley आवाई Süू, है अ revenir chillyesome है! जर्वादा बंद रखो चुली सेजबे अकेली तुम अब भी मुझे नजरा क्यो बंद रखो बंद रखो जली नया पर्दल अब नहीं पिने दूंगी पती वरा धर्म का पालंग हो रहा है चरा पिने से रोक रही हूँ और सब लेकर जो घूट पती मुद्दत से पी रहा है इसका कुछ ख्या देगी सब रखे घूट नहीं समझे ना आओ मेरे साथ तब मैं नहीं जानता था कि तुम्हारे रूप गोने के मेरे मन को मुह लेंगे मेरे तिरो त्यमात पर थीरे थीरे इच्छा जाएंगे मुझे उस वचाद से आजाद को रो साता अब तो जी चाहता कि मुश पर्दे को आग लगा दो ये इच्छा शायद नशे की कारण आपके मन में जाक उठी है कल्च अपने शाह उतर जाएगा तब भी ये इच्छा बनी रहीगी ये इच्छा साथ साल होगा हमें साथ रहते रहते तुम्हारे मन में मेरे अब तक जरा सी चाहत नहीं जागी चाहत क्या चीज़ पूजा और भक्ती भी जाक चुकी है मेरा सवबाग है कि आप जैसा कदरदान पती मिला मुझे आप सिर्फ मेरे पती ही नहीं मेरे देवता है मेरे भगवान है आप और भगवान पे मसले हुए फूल नहीं चड़ाय जाते पाप से दुशे दिये बधन आपके योके नहीं मुझे देवता या भगवान समझना छोड़ो सिर्फ इंसान समझो अपना पती समझो मैं तुम्हें जरा से भी दोश नहीं पाता पला की कशिश पाता हूँ मिटा दो ये फासले साथना वरना मैं भागल हो जाओंगा मेरे सीने से आके लग जाओ आके लग जाओ मेरे सीने से इसे देखिए आप मदू को दिन रात अपने सीने से लगाये रखते हैं नशे की हालत में मदू का अधिकार मुझे मत दीजिए अन्याय होगा उसके साथ मैं जानती हूँ मदू के लिए आपका प्रेम कितना गहरा है कितना पवित्र है और उस प्रेम की बड़ी इज़त है मेरे नजर में इसलिए आपके और मेरे बीच का फासला मिटाने का साहस नहीं है मुझे मैं जानती हूँ कि मेरी और आपका चुका आपकी ख्वाहिश सिर्फ जिसमानी है तुम गलत समझ रही है साथना गलत होया सही इतना जानती हूँ कि आपकी बेचेनी बढ़कर अब तरफ बन चुकी है आपको मेरे तन्मन पे हर तरह से अधिकार है वो तड़क मिटाने को अगर आप चाहे तो इस पर्दे को हटाकर उस सरफ आ सकते हैं मैं आपको रोकूंगी नहीं नई साथना अब तो यह पर्दा तब ही अठेगा जब तुम्हे विश्वास हो जाएगा कि तुमने मेरे तिल में अपनी जगा बना लिये और तब यह पर्दा तुम खुद अठाओगे जाओ सोचाओ लक्षमे लक्षमे आजकल जब काम से लौटता हूँ तो मैं अजीब बेशरे मूर में पाता हूँ इससारा रोती को रहती है कोई नयाशक जागा है क्या डॉक्तर की रिपोर्ट आई है अपने नसीब पर रोती हूँ रोना तो मुझे अपने नसीब पर चाहिए मुझे तो पहली से इशक था कि तुम बांच हो बांच? बांच कहा तुमने मुझे? तिल मिला क्यों उठे? कोई गाली तो नहीं दी मैंने वही कहा है जो डॉक्तर ने अपनी रिपोर्ट पे लिखा होगा ठीक है तुम्हें यकीन है ना कि मैं बांच हो तो ढूम लो कोई दूसरी दो चार आउलाद पैदा करके दिखाओ एक आउलाद मुझे दे देना मैं उसी में खुश रहूँगी बखवास बंद कर कानून भी बांच औरस से तलाक के जाज़त देता है मैं दूसरी शादी कर सकता हूं समझी हजार शादिया कर लो फिर भी तुम आउलाद पैदा नहीं कर सकते क्योंकि खोट मुझ में नहीं तुम में है अच्छा खोट मुझ में है बेवकूफ औरत मैं आउलाद पैदा कर चुका हूं तुझसे ब्या करने से पहले क्या? क्या कहा तुमने? हाँ और बच्चा मौजूद है इस दुनिया में बांज तू है तू तो पढ़ो ये डॉक्सर की रिपोप शादी से पहले आयाशियों का ये फ़ल दिया है भगवाने तुम्हें कि अब तुम बाप बनने की काबिल नहीं रहे ये समाज से तुम मर्दों का है न? अरे तुम लोग तो आसानी से दीगे मार सकते हो कि मैं दूसरी से उलाद पैदा कर चुका मगर मैं और अज़जात कैसे थाबित करूँ कि मैं बाप बननने की काबिल हूँ बोलो, बताओ मुझे, तुम्हें सिवा और किसके पहलो में जाओ मैं हमारा प्यार को बोड़ा, हापी दुशावा ते जावा देगा मगर तुम जावानी मही grew September आई sc magnum जावानी मही गोड़े वह मैं से erion चलो चलो उठो पहले खाना खालो फिस हो जाना पापा के हाथ से खाऊंगा पापा तो दवाई पीने बैठ गया है मैं भी पीऊंगा ठीक बचे दवाई नहीं पीते तो क्या बड़े यह पीते हैं हाँ तो आप क्यों नहीं पीती सुनो तुम रोज पापा को अपने हाथ से खिलाए करो फिर वो दवाई पीना छोड़ देंगे अच्छा पापा खाना अरे पेटा आम सॉरी हम तो आपको खाना खिलाना भूली गए पापा अज अदला बदली खाएंगे आप मुझे खिलाएंगे मैं आपको अरे बेटा आपके पापा तो रोज देर से खाना खाते हैं नाई अब मेरे साथ खाना पड़ेगा रोज पेट भरके नाई बेड़त हाली में खाना कितना कम है और तुम्हारे लेही तो है और मैं और खाना परस्दूंगी बच्चे का मन रख लिजे ना आप रोज मेरे का प्रिबेशिन मिनिस्टर बन सकता है कौंसा मिनिस्टर पापा फूर्ड मिनिस्टर चल के रा प्रिदो प्रिय और मिनिस्टर तुम्हारे सावार्ण मिनिस्टर पर दोह एक रम प्रिरों सकता है को रखातीक सेया हाली म इक चलो, खाना खालो मुख नहीं है तुम्हारे लिए अब तक मैंने भी नहीं खाया कोई जरूरत नहीं है इस हैसान के आपनी नरह शेज के लिए तुम किसे की जिन्दगी में काठे को बढ़ रहे हो पिपिन यो पो योय हो पिन जो हो गे हो ही काटोगी एक दिन तुम्हारी नरम सेज काटोगी सेज बन जाएगी हाँ तुम जवानी बाइ बोड़े हो यादु ऐसा खेल करना छोड़ दो तुम जवानी बाइ बोड़े हो यादु नहीं इतना परिशान क्यों होते हो अगर हमारी अपनी अलाद हमारे नसीब में नहीं तो किसी बच्चे को गोध ले लेंगे लक्ष्मी, तुम उसे अपना बेटा मानने को तहित न रहो उसे? कोई खास बच्चा है तुमारे द्यान में? नहीं, मा मेरा मतलब, कोई ऐसा बच्चा हो जो हम दोनों को पसंदो सुनो, मैं तो उस बच्चे को गोद लेना चाहती हूँ, जिसे तुम ब्या से पहले पैदा कर चुके हो माघर, माघर लक्ष्मी वो मेरा खुन न सही, कम से कम तुमारा खुन तो होगा, उसे ले आओ घर में मुझे मालूम नहीं, वो बच्चा अब कहा है मा के पास होगा, और कहाँ, मुझे ले चलो उसके पास, मैं उसे समझाओंगी, मिन्नत हे करूँगी कि बच्चा बाप को दे दे मैं मा का सारा प्यार दूँगी उस बच्चे को मालूम नहीं लक्ष्मी, उसकी मा अब कहाँ होगी लेकिन तुम्हें वो बच्चा भी तो बहुत पहरा लगा था जो तुमने करन की गोद में देखा था तुम तु ऐसे कह रहे हो, जैसे वो कोई एक लावारिस है, करन बया का बेटा नहीं करन मेरा दोस्त है, मेरा जिवी दोस्त, मैं उसे समझा लूँगा, कि तु अपना बच्चा मुझे देदे एकलवाता बेटा किसी ने दिया है कभी तुम इसकी फिक्र मत करो, यह मुझे पर छोड़ दो, देखना, एक दिन मेरा बेटा इस घर में ठेलेगा तुम्हारा बेटा? मेरा नहीं होगा क्या? हम दुनों का होगा, तुम्हारा भी होगा, हम दुनों का होगा ए मुन्ना, मुन्ना, आजा, तौरे देर हो गई यह क्या शर्ट भार ने के लिए, चलो कर अंदर हाँ और क्या किया श्कूल में? बाउप पराईटी, बाउप का दन कैसा है अरे तू? ठीक हो, इदा भी ग्रोज स्कूल लेने आता है आ मेरे घर चल, तुम्हारे घर? हम साथ काम नहीं करते तो क्या हुआ मकर दोस्ती मरते दम तक निभाएंगे चलना प्लीज ना मैठ चलो पापा, अंकल के पास कितनी अच्छी कार है आपके पास क्यों नहीं है? अपना अपना नसीर है बेटा अंकल को कार की तमन्ना थी तो उनके पास है हीरे जैसा बेटा मेरे पास पापा, ये तमन्ना क्या होती है? बहुत बुरी चीज होती है बेटा उसके लिए लोग अपनों को भी ठुकरा देते है चत बैठते अंकल की कार में हम लक्ष्मी ए लक्ष्मी, देख तो कौना है? अरे उनना बेटे आ मेरे पास नमस्ते भावी ये क्या? आज फिर भावी को साथ नहीं लाए वो रवी को मैं स्कूल सी घर लेके जा रहा था के राश्ते में आपके पती देज मिल गए और हमें किड़नाप करके या लिया आज इनके इरादे कुछ खतर्नांग लगते हैं जब दोस से कत्राओ किड़नाप कर ना ही पड़ेगा तब सी तुम्सेलो ज़रा मैं इसद्ट में पढता हूं चलो बटए इनममी गोद में जाऊंगा बेटे में इन पापाई गोद में तो रूस जाते हो पापा जाओ बेटर मार आये मुद्दत के बाद यार नसीब भुआ है दिन में पिना छोड़ दिया है मैंने आज सिर्फ तेरी खुशी के लिए तुम जैसा दोस्त दूढने से भी नहीं मिलेगा शराब पिलाकर रवी को मुझसे छीनना चाहते हो कैसी बात ने कर रहे हैं? तुमने भावी को पटा लिया है न? रवी को गोद लेने के लिए तुम्हें कैसे पता चलाएं? मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ उस वक्त ही समझेया था जब तुमने रवी से कहा इन ममी की गोद में जाओ मैं तो उसे कुछ शिपाओंगा नहीं करन दुनिया में अगर कोई मेरा दोस्त है या किसी को दोस्त माना है तो सिर्थ जे ले बाकी दुनिये पर बड़ा ऐसान किया आपने जली कड़ी मत सना दोस्त करन हमारी शाजी को आज साथ बरस तो है मगर मैं बे ऑलाद हूँ इसमें किसी का दोश नहीं है मेरी पुरानी आयाशियों खनतिजा बाकी तो सब कुछ हासिल कर ले आए एक नेक बीवी जेर सरह पैसा यह आलिशान घर एश्वार हम के हर छोटी बड़ी चीज है मगर सब बेमानी हर तरफ संदाटा ही संदाटा है इस चारदेवार ही मेरे कान तरसते हैं किसी बच्चे की आवाद सुनने को उसके खिल-खिला हाट सुनने को जे चाहता जब मैं काम से लोटाओ तो तुम को मेरी विगोद में आके पापापा पकड़ी लेकिन नहीं जब मैं लोटता हूँ तो यह खामोश दीवारें होती हैं करन तुम मेरा दुख समझ सकते हो मेरी मदद कर सकते हो भाई मुझे मेरा मुन्ना लोटा दो बस तुमारे दुख दूर होते रहे उसके लिए कोई मरे या जीए तुमारी बदा से कब तक तुम सिर्फ अपना ही सुआत देखते रहोगे विपिन मुन्ना मेरी जीने का मकसद बन चुका है मेरी जिंदगी में जो कुछ भी खुशी है उसी किदम से है उसे मैं तुमारे हवाले कर दूं तो मेरा क्या होगा यह भी तुमने कभी सोचा है तुम जेल सकते हो करन जो सहन शक्ति तुम में है वो मुझ में नहीं तुमने साधना ये घरवालों को दुखों से बचाने के लिए कितना बढ़ा त्याक किया एक त्याग हमारी लिए भी कर दो हमारी लिए भी कर दो मिल दोस्त लक्ष्वी दिन राथ तड़कती है कि उसकी गोद बर जाए बाभी तु सिर्फ तड़कती हैं कि उनकी गोद भार जाए साधना की हरी भरी गोद उजड़ गई तो वो तो मर चाहेगी यह तुमने सोचा भी कैसे है कि वो अपना बेटा तुम्हे देरे को राजी हो जाएगी अगर तुम मजबूर करोगे तो जरूर आजी हो जाएगी तुम साधना यह गोद फिर से बढ़ देना उसे दूसरा बच्चा दे कर पेकाल की बाते मत करो तुम बेपिन मुन्हा तुम्हे नहीं मिलेगा समझ गया क्यों नहीं मिलेगा अगर तुम साधना के दूसरा बच्चा दे सकते तो कभी कादे दिया होता मेरा मुन्हा तुम दोनों के बीच में दीवार बन गया है क्या बकरे हो तुम और नहीं तो क्या मुन्हा साधना के पहले प्यार की निशानी है वो जब तक उसकी नेदरों के साम में रहेगा, तब तक साधना को मेरी याद लाता रहेगा, वो मेरे ख्यालों में रहेगा मर्द भूलों के साधना मेरी पत्नी है, इस बाद तो मैं तुम्हें माफ करता हूँ, लेकि नायंदा उसके खिलाफ एक लफ्स भी कहा, तो अच्छा नहीं होगा वे पैनी, सच्छाई कितनी कलवी होती है न, मैंने तुछ इतना कहा था कि अगर तुम्हें उलाद का इतना ही तो अपनी आउलाद पैदा करो, मेरे बेटे पर कबजा किये, क्यों बैठे हो, कबजा तो तुम करना चाहते हो, मेरे बेटे पर, तुमने तो आम खाकर घोकी फेकी थी, कुड़ा कर समझकर, मैंने उसे संभाला सीचा, हरा भड़ा पोदा बनाया है, और आज तुम अपना ह सिर्फ दस दिन के लिए, दस दिन के लिए मेरे मुन्ने को मेरे पास छोड़ दो, अगर तुम्हे ना बुला दो, तो मेरा नाम पदल देगा, ये तुम्हारा भाम है विपिन, मेरा बेटा मुझे कभी नहीं भूल सकता, तो आज माकर देख लो, दस दिन के अंदर, मेरा देखेगा भी नहीं, ये मेरा चैलेंज है करन, चैलेंज ठेक है, मुझे मन्जूर है तुम्हारा चैलेंज हरे, आज बहुत देर कर दी मुन्ने को लाने में, कहा है वो, बाहर खेलने लगा है क्या, मुन्ने को बिपिन के छोड़ा है उसके घर, विपिन ने दावा किया था, कि 10 दिन में मुन्ना मुझे भूलकर उसे सारा प्यार देगा, मुझे यकीन है कि विपिन को मुझ की खाने पड़ेगी, मुझसे पुछे बगर मेरे बेटे को, आप उस बदमाज के घर छोड़ा है, क्या अधिकार था आपको कोई अधिकार नहीं, याद दिलाने का बहुत बहुत शुक्रिया मैं तो भूली गया था, मैं तो सिर्फ नाम का बाप हूँ, और पती भी, विपिन ने भी यही कहा था माफ कर दीजी मुझे, आपको अधिकार है, लेकिन विपिन बड़ा चाल बास है, जिस चीज़ पर उसकी नजर बढ़ जाए, उसे हासिल करके ही रहता है परिशान मत हो, तुम्हारा बेटा लॉटा आएगा तुम्हारे पास, मेरे खाथे दर दिन सबर कर लो, उसके बाद मैं कभी अपना अधिकार नहीं चताऊँगा, कभी नहीं कहा चले? अपने जीवन साथी के पास मैं हूँ आपकी जीवन साथी? सिर्फ नाम की, तुम साथ रहकर भी दूर रहती हो मेरी तनहाई को दूर करती है, सिर्फ शराप अच्छी है ना कार? कर नम अपने मुणने के लिए इससे भी अच्छे खिलाने लाएंगे हवाई जहाज लाना, उडने वाला हाँ, अरे भैं हम वो उडने वाला जहाज लेकर आएंगे और आज ही लेकर आएंगे, तुम उसे खूब उडाना मगर आज तुम कैसे उडाओगे? आज तुम्हारे वो वाले पापा आके तुम्हें ले जाएंगे आप लोग मत भेजना बेटे, वो हमारी बात नहीं मानेंगे इसके लिए तो तुम्हें उसे कहना पड़ेगा कि हम नहीं जाते हम तो यहीं रहेंगे वो ठाके ले गए तो? उसे पहले तुम उपर दोड़के चले जाना फिर हम उने धुर्शियों धुर्शियों करके बगादेंगे निचे से ठीकिना? रभी बेटे आगे करें भीया नस्ते भावी चारों तरफ मया जाल बिछा रखाया रभी को भासने के लिए पेरी जीत मेरी होगी विपिन चलों बेटे घर चले नहीं मैं यहीं रोंगा मुन्ना मुन्ना देख लिए अपनी जीत अब जाओ चुपचप लोड़ जाओ नहीं नहीं यह तुमाजी कुछाल है मुन्ना पहले तो पापा को देखते ही तुम गोद में आने के लिए दोड़ पड़ते थे तो पिर आज क्यू भागना मुझसे इसलिए कि आज ममी और बाप दोनों का प्यार उसे मिल गया है अब उसे तुम्हारी ज़रूत नहीं तुम जाओ मुन्ना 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 मुझे तेरी जरू से बेटे देख तेरा ये गरीब बाप तुझे ऐसी केमती खिलोने तो नहीं दे सकता लेकिन जितना प्यार मैं तुझे दे सकता हूँ तुझे यह कोहीं नहीं देगा सब कुछ मिलेगा उसे जाओ तुम छोड़ो पेपन आजा बेटा मेरा पास आजा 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 करशन, प्लीज, प्लीज तुम जाओ, बच्चे करेशन मथ करऊ प्लीज, तुम जाओ, यह मुझे ऐसमा इसकता, करशन मेरा क выглядит मुझे प्लीज जाहशू मुझे भाचन मुझे dá बच्चे नहीज, मुझे बच्चे मुझा पास करका लंगे पिए पुटोरा करें, पुटोरा पुटूरा कुटूरा कुटूरा व हर्ता पहा भर जैक 2018 विर. पींट हरें, पीएमन था था पूंग! पापा चाहिए पापा मुझे नहीं चाहिए बच्चे की दिल में लोग जगा कर तुम उसे अपनाना चाते थे अरे दिल जीते के लिए प्यार जगाना पड़ता है विपिन प्यार जगाना पड़ता है और वो प्यार पाने के लिए सच्चा प्यार देना भी पड़ता है चलता हो भावी मामी मुन्न, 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 आ गया ना तू, हाँ, लाट रहे ना अपनी मम्मी के पार, आप मुझे छोड़ कर कहीं नहीं जाना, हाँ, पापा को भी, थोड़ा दूद पी ले, अरे, तेरा बदन क्यों घरम है, तर में भी दर्द है मम्मी, मैं रोया था, क्यों, तू क्यों रोया बेटे, पापा रोय तो मैं भी रोया, पापा क्यों रोये, क्योंकि मैं नहीं आ रहा था, झाल झाल तोटा हुआ मंदिर हूँ मैं किसी के प्यार की जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया तोटा हुआ मंदिर हूँ मैं किसी के प्यार का जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया ना कोई रस्ता मेरा, ना मेरी मंजिल कोई, फिर किस लिए जिन्दा हूँ, जिन्दगी है क्या जिन्दगी फूटा हुआ मंदिर हूँ, मैं किसी के प्यार का, जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया बीती हुई बातों की दर्ग भरी आदे हैं, रूट गए मुझ से मेरे दिल की खुशी अब तो मेरी आँखों में आशो ही आशो है डूब गए आशों में ये जिन्दगी किसको है परसकी यहां जो आशों पहुचे मेरे मैं किसको आवाज दूँ जिन्दगी ये है क्या जिन्दगी सूटा हुआ मंदिर मैं किसी के प्यार का जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया जिसमें कोई मूरत है ना कोई दिया मूरत है तक दिन्दगी कि राह तकती है कौन आके अब मुझे लगाए गले वक्त जिसे लूते यूँ जब नसीब रूठे यूँ फिर नसीब पर नजोर कोई चले रस्ता के मिया हो तुम मन देल हो तुम मेरा है जब कुछ तुमारा जिन्दगी मुझे तुन देले तुम ही मेरे मंदिर हो तुम ही मेरे देव का मैंने तुम्हे फूजा है रात दिन किया मेरे मन की मंदिर में बस तेरे मूरत है दिल में जल रहा है तेरे प्यार का दिया दिल में जल रहा है तेरे प्यार का दिया तो में प्यार का दिल में जल रहा है तो में प्यार का दिल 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 में प्या देहत, दिल उजान से मेरी साथना एक बार फिर से कहो साथना, मेरी साथना मुन्ना करा क्यों रहा? हलका सा बुखार था मैंने दवा दे दी है इसे तो बहुत तेज मुखार हो गया है चलो इसे दवा खाने ले जलते है दवा खाना तो बंद हो चुका होगा इस वक्त अब सवेरे ले जा सकेंगे आप चाहिए, सो जाएए मैं जागूँगी सारी रात अपने बेटे के पास नहीं, तुमसे जादा बेटा ये मेरा है तुमने तो सिफ जनम दिया, पहला मैंने है से तुम जाओ सोजाओ, मैं इसके पास रहूँगा देखे, आप जब मत करिया पाप, पाप, पाप मुना, मैं हूँ या, बेटा अना कर दो उनम मैं से लेगे पाप, ये, वाप, जसके पाप दो साधना, पिछली रात तुम्हें जगाने को मन नहीं हुआ, क्योंकि मैंने ही कई रातों से तुम्हारी नींद उड़ा रखी थी, मुन्ना को विपिन के घर छोड़कर, घप्रा ना मत, इस बार उसे डॉक्टर के पास ले जा रहा हूं, कुछ तेरी में बापस ले आऊंगा तुमसे ही मिलने आया था में, करन तुम उन्ने को लेने स्कूल गया होगा, बैठने के लिए नहीं को होगी चले जाओ यहां से, मुझे जितना में बुरा भाला कहना चाहते हो, कहलो मगर ऐसे मुझा न मिलो तुमसे विश्वास खात करके, आज मैं बच्टा रहा हूँ काश, लक्षमी के बज़ाए, मैंने तुमसे शादी की होती बाखंडी, लक्षमी जैसी पती व्रता और धन्वान नारी से भी शादी करके बच्टा रहे हो तुम जैसा खुदगर्ज ढूंडे से न मिलेगा, जानती हूँ आज क्यों आए हो मेरे पास अपने स्वार्थ के लिए, मुन्ने को हासिल करने के लिए हाँ, मुन्ने को हासिल करना चाहता हूँ, मगर इसका करन स्वार्थ ने है, यह रहे साथ न बेटा, तुम्हे अनात हश्रम से भी गोद्वे सकता हूँ, फिर मुन्ना ही क्यों, इसलिए कि वो मेरे और तुम्हारे प्यार की निशानी है बखो मत, मेरी नादानी और तुम्हारे फरेप की निशानी है वो, अब मैं तुमसे सिर्फ नफरत करती हूँ, नफरत मुझसे नफरत करती हूँ, तू अपने पती से दूर क्यों रहती हूँ क्यों नहीं करन को दूसरा बच्चा दे देती, जिसकी रगों में उसी का खून हूँ अपने आपको क्यों धोखा दे रही यह साथना अभी तक कही न कहीं तुम्हारे दिल में मेरे लिए जगा बाग की है इसलिए तुम करन को प्यार नहीं दे सकी हूँ सिर्फ प्यार ही नहीं मैंने उन्हें भक्ती भी दी है उनकी उपासना की है पूजा करती हूँ मैं उनकी उस देवता पर तुम्हारी जूठन चराई जाए यह साहस मैं कभी नहीं कर सकी मेरी जगा उनके चरलों में है बाहु में नहीं तो ठीक है करो अपने उस देवताव की पूचा लेकिन उसके साथ-साथ अपने बेटे के बारे में भी सोचो उसके भविष्य के बारे में सोचो करन उसे क्या दे सकीगा अगर मेरा मुन्ह मेरे पाज पलेगा तो करोरों की जाइदाथ का वारिस पलेगा चायदात के साथ साथ सेंख्रो एब भी मिलेंगे उसे परेब, मकारी, चाल साधी का पूरा सबक मिलेगा तुमसे उस पर अगर तुम्हारी चाओ पड़ी तो वो भी तुम्हारे जैसा शैतान ही बनेगा करण जैसा फरिष्टा अपने बेटे को एक नेक इनसान बनाएगा देखो साथना, तुम अच्छी तरह जानती हो कि मुन्हा मेरा बेटा है उसे मेरे हवाले करता हूँ वरना मैं साबित कर सकता हूँ कि मुन्हे का असली बाप मैं हूँ कैसे करोगे? अधालत में, उस डॉक्टर को भी अधालत में खीच कर लाऊंगा उसे गीता पर हाथ रखकर कहना पड़ेगा कि तुम शादी से पहले माँ बनने वाली थी देखो साथना, अगर मामला कोर्ट में गया, तो तुम कलंकनी कहला होगी और तुम्हारा बेटा व्यवचार की संतान नाजायस आउलाद कहलाएगा खामोश, कोई भी आउलाद नाजायस नहीं होती नाजायस होते उसके मापाप के तालुकात हमारे समाज में मा का कलंक आउलाद को भी चकर लेता है इसलिए मैं कहता हूँ, मेरा मुन ना मुझे देदे कलंक की दर से अगर मैं भागती रही, तो सारा जीवन उस ज़र से छुटकारा नहीं मिलेगा मुझे मैं पालूँगी अपने बेटी को, और हर बदनामी से उसे उसे बचाऊँगी कैसे बचाऊँगी? अदालत में गीता पर हाथ रख शपत लेकर ये कह सकोगी कि मुन्ने की रगों में मेरा खूल की हाँ, क्यू नहीं? जब तुम अपने मकसद के लिए कदम कदम पर जाल साजी करते हो, तो क्या ये मा अपने बेटे को तुम्हारे जाल से बचाने के लिए एक जूट नहीं बोल सकती? जरूर बोलूँगी, शपत की बंदीशों में मा की ममता नहीं चकरी जा सकती अदालत में जूट बोलना इतना आसान नहीं है, वकील तुम से ऐसी सवाल पूछेंगे कि तुम्हारे पसी ने चूप जाएगे पसीने तो तुम्हें आएंगे मिस्टर, मुझे एक बार कोट में खीच कर तो देखो, मेरे एक ही सवाल पर तुम्हारा जीच आहेगा कि चिल्लू भर पानी में डूप मरो कौम सा सवाल? यही कि जो शक्स जवानी में ही बरसो तक अपनी बीवी को बच्चा देने के काबिल न रहा वो मुन्ने का बाप कैसे हो सकता है? डॉक्टरों से जाच करवाई जाए कि नामर्द है कोई मेरी बीवी पर हाथ उठाए तो मैं उसके हाथ काट कर रख दो तुम्हारे साथ मैंने दोस्ती निभाने की कसम कही थी इसलिए मजबूर हूँ आज के बाद मैं तुम्हारी शकल भी नहीं देता चाता देगा लो यहांसे करण तुम तो अच्छी तरह से जानते हो जिस चीज की मैं खाहिश करता हूँ उसे हासिल कर ही लेता हूँ और फिर मुन्ना तो मेरी अबिलाशा है यह बगवान इसे तो तेज बुखार है सुनिये सुनिये ज़र जल्दी उठिये मुन्हे को बहुत तेज बुखार है हाथ भी नहीं उठा सकता मैं डॉक्टर को ले के आता हूँ ओ माई गॉड ब्रेन फीवर है यानि सरसाम हो चुका है जान बचाने के लिए इसी वक्त एक खास इंजक्शन लाना होगा इतनी रात को दवा की दुखाने तो बंद होगी फिर भी मैं लेकर रहा हूँगा बेपन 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 जल्दी चल मेरे साथ मुझे इस वक्त तेरी सख जरूरत है प्लीज बेपन तुमने तो कहा ता करन कि तुम मेरी शकल नहीं देखोगे कौन सी मुसीबत लिया तुम मेरे पास उस बच्चे की जान बजाने के लिए जिसकी चाहत तुम्हें भी है निमोनिया का बुखार मुनने के साथ चड़ गया है दुख्तर ने कहा कि यह विदेशी इंजेक्शन फॉरन ले आँ क्या कैलाफान इसका मतलब है मुननेक ते बिद बहुत जादा खराब है बहुत खराब है विपिन इतनी राद गई से अब दुखाने बंद हो गई होंगी तुमारी केमेस के दुखान हो चलो उसे खोड़के इंजेक्शन मुझे दे दो प्लीज हाँ जरूर तुमा करें लेकिन तुम्हें मुझे एक बचन देना होगा बचन? कैसा बचन? मुननेक के समखाकर कहो उसका बखार ठीक होते ही तुम मेरे बेटे को मेरे हावाले करता होगी जिस बच्चे को तुम अपना खून कहते हो उसकी जान पर बनी है और तुम्हें इस वक्त सौदेबाजी सुझी है मुका देखकर सौदेबाजी करना जानता हूँ मुन्य को हासल करने का इससे अच्छा मुझा और कहामें लिगा मेरे जीते जी तुम मुन्य को कभी हासल निकार सोगे विविंद पर एक बात वा सुन लो जब तक मैं जंदा हूँ मैं मुन्य को मन ले नहीं दोगा उसके लिए इंजेक्शन मैं पाताल से भी निकार नहींगा करन लक्ष्पी करशोगी चाभी निकालो कहा है लक्ष्ट लक्ष्ट एपनो मैं से इन वो खाटोव बेकितर अगर बच्चे को वो इंजक्शन नहीं दे गया तो पहचाना जम्बू दादा हाँ तेरे कारण परसों जेल में सरता रहा आप क्याया हूँ इसाब चुकता करने प्याज साहित जम्बू दादा मेरा बेटा बहुत बीमार है अगर फॉरन उसे ये इंजक्शन नहीं दिया गया तो मुझे इंजक्शन देदो देदू प्रीज आपका प्यार बहुत जोश्मार रहा हैं कल अपने सारे अर्मान निकालना जम्बू दादा मुझे अपने पेटी की कसम तुम जहां काऊगे वहां मिलूँगा लेकिन इस वक्त मुझे जाने दो अरे मेरे मासूम बच्चे बच्छ तरस खाओ मुझे इंजक्शन देदो ये चाहिए ना आप प्लीज मेरे भाई ये रहे ओ माई गॉड एक्सो छे बुखार बच्चे की हालत बहुत किटिकल हो चुकी है हे बुखार डाया करूं मेरा बिता ठीक हो जाए जाए रह, ईाए गजए लोवबू धुणाए प्लिए ऑ्लिए ग्लिएवबू कुःबुश, प्लिएवबू प्लिएवबू बुछ उलिएए माँ़ pare कुई अग्वार मेरे बेटे की जान बचते इसकी जिन्दगी इस मुठी में है डॉक्टर यह रहा इसकी जान बचाने का इंजेक्शन लाइए जल्दी दीजिए मुझे बच्चे की मां से कुछ कहना मुझे बच्चे को फॉरन इंजेक्शन देना चाहिए वना बहुत देर हो जाएगी बोलो साथ ना तुम मुन्ना मुझे दोगी यहाब मैं इंजेक्शन लेकर वापिस जाओ क्यारो मेरा बिता जहां भी रहे सलामत रहे इसकी जान बचाने के लिए मैं कुछ भी करूगी अब तो इंजेक्शन दीजिए जली आए करन यह क्यातिया मिस्टर करन आपने यह यह रहा वो जेशिवरक्ट साथ आप कोई खत्रा नहीं है मिस्टर करन सुबह होते ही बच्चे को होश आजाएगा और जब होश आजाए तो मुझे इतला कर दीजेगा जी अब मैं चलता हूँ अब आप भी जा सकते हैं करन मेरी आखिल दिजा सुन लो आप जा सकते हैं मेरी मेरी तुम दोने से हाथ चोड़ कर विंती है मेरा मुन्ना मुझे दे दो मेरी सारी दौलत मेरी सारी जाइदात ले लो मेरा मुन्ना मुझे दे दो मैं अपने बेटे के लिए तुम दोनों क्या आगे हूँ हाथ पसार कर भीग मांग रहा हूँ ताज्यू बैर तुम तु छीनना लूटना जानते थे भीग मांगना कब से सीख लिया वक्त बहुत बड़ा होता है मैंने सूचा था कि दुनिया का हर सुख दौलत से आसिल किया जा सकता है आज मेरे पास इतनी दौलत है जो करोड़ों के पास नहीं है पर ऑलाद का सुख जो करोड़ों के पास है मेरे पास नहीं है फिर ये इतनी सारी दौलत किस काम की बड़े काम की है विबिन तुम इस दुनिया में खाली आतायफे लेकिन जब जाओगे न तो तुम्हारी चिता लकड़ियों पे नहीं नोटों की ठेर पे जलाई जाएगे ताने मत तुभाई मेरा बेटा मुझे दान में दे दो नहीं स्वार्थ के लिए भगवान की सजा ही है उससे तुम्हे बेटा तेकर में नहीं दिया अपने बेटे को तुमने खुद बनाया है अब अपने पापों का प्राश्चित करो तुम बेपिन प्राश्चित करो तुम ठीक कहते हो करो शायद मेरे पास अब सच लही एक रास्ता है प्राश्चित इसी मेरी भलाई है काश मुशुरू सही तुम जैसा हो चल्दोप लुख रूदी चल्दी गरूँ चल्दी कीजिए चल्दी बुलाओ करन को होश आ गया है अब वो खत्रे से बहार है आप उनसे मिल सकते हैं थैंक यू थैंक यू डाक्टर लू ना कैसा है? हमारा बिटा.. बिल को थीक साथ यू साथ साथ यू साथ यू साथ जिहें जिहां है यह उनको केरेले